Hello and welcome back So, आज की वीडियो में हम बात करेंगे CSS के बारे में और यह हम करेंगे 0 to hero का So, basic CSS में आपको समझा दूँगा बांकि यह आपको पढ़ना होगा क्योंकि CSS की इतनी सारी properties है अगर आपको वीडियो चाहिए तो comment कर देना एक long video बना दूँगा जिसमें सारे CSS properties को यूज करके मैं आपको एक demo दे दूँगा कि कैसे CSS properties को यूज करते है फिलाल हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले CSS से कि CSS का होता क्या है So, इस वीडियो में मैं आपको CSS का introduction दूँगा CSS की syntax के बारे में बताऊंगा फिर basic CSS को HTML में कैसे यूज करते हैं वो बता दूँगा मैं आपको plus CSS की important है और कौन-कौन सी जो library है जो CSS की आज कल popular हो रखिए वो उन सब के बारे में बता दूँगा सबसे पहले हम आते हैं CSS के इंट्रो के बारे में CSS का full form होता है Cascading style set सो basically होता क्या है मैंने जब HTML का जो पीछे वीडियो बनाया था जो आपने शायद देखा होगा तो उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो HTML है वो layout वगेरा डिजाइन करता है structure बनाता है कोई भी web page का ठीक है उहां पे CSS painting और colorful और color change करना background change करना, size यह सब चीज़ें को handle करता है एक तरसे आप मानलो कि कोई building बनी है construction हो गया आप उसमें paint route करना है door की paint लग होगी grill का paint लग होगा, wall का paint लग होगा, ceiling का paint लग होगा वो सभी CSS के तरह काम करता है CSS को use करके किया जाता है तो यह था basic stuff introduction about CSS इतना ज़्यादा detail में नहीं जाते है और simply आप CSS के हम example देखेंगे मैंने जो एक basic साय बनाया था पिछली में HTML हम उसी को use करके करेंगे CSS को जो import करने के जो होता है वो तीन तरीके होता है CSS कैसे use करना है उसके तीन तरीके है CSS import करने के जो तीन तरीके है उसमें सबसे पहला होता है कि आप CSS को external use करो मतलब एक CSS की अलग से file बना दो जैसे यहाँ पे index.html है प्लस मैं यहाँ पे CSS की file बना देता हूँ मैं इसको save करता हूँ .css file तो मैं इसका नाम देता हूँ styles.css css उसका extension होता है जैसे html का .html वैसे css का होता है और मैं इसको desktop पे ही save कर जाता हूँ यह external बनाया है इसको मुझे link करना पड़ेगा इसमें कहीं डालना पड़ेगा तो जैसे html में css डाला जाता तो तीन तरीका में पहला तरीका मैंने बता दिया कि आप externally use कर सकते हो यहाँ पे आप head tag के अंदर याद रखना head tag के अंदर link करना होगा link href और जो file name है कौकि यह same folder में तो dot slash आपको करना styles.css यह हो गया ठीक है और link को अब कर देना है तो यह हमने style को link कर दिया और यहाँ पे REL लिख देते है so release REL लिख देते है और इसको लिखते है style sheet यह कर देना तो यह basically हमने external file को link कर दिया है अब कुछ मैं बना के दिखायता हूँ simple साम एक div बनाते है और div को कुछ नहीं करते है इस div को blank छोड़े तो इसमें बस मैं दिख देता हूँ hello अब इसको हम देखेंगे पहले screen पे कैसा दिख रहा है उसके बाद इसमें styling property में add करूँ कोड़े कोड़े कुछ इस तरीके से और हमारा यूआ कुछ इस तरीके से मैं इसको arrange कर देता हूँ ऐसा कुछ दिख रहा है हमारा यूआई जिसमें hello जो है वो यह div के अंदर है और मैंने external style sheet को attach कर दिया मैं इहां पर लिख देता हूँ सो water e को भी मैं कुछ class देता है जो पहला पार अल्वा 단 selector selectors की यो onte होता है वह सेमी कॉलन से होता है यहां सेलेक्टर और यह तो इस तरीके का सिंटेक्स हमें यूज करना है आजेएग्जांपल था यह एक्चूल फी टैग निये बट इसको बताता हूं मुझे बॉरडि क 11가지 करता है और जो इसमेट का था का उसको भी इंभा तो मैं यहां पर सबसे पहरलों मेरा फ्षूलतो फ्मिश्य करने हो नाम झालने होता है सिम्पल्य ग ठीक रॉक मैं आपे ब्लू या भी या भी यहा भी यहां पे ब्राउण कर दियाarnya equality इहां पर यहां पर ला यहां पर कलर मेरा यह हो गया अका यहां मुझा भलनrans coupon अब मैंने इसको सेगे और प्रएश कर दो इसको रहे में ब्राउण क отд refused है ठीक है simple है ज्यादा confusing नहीं था यह ठीक है तो यह मैंने external करके बताया आपको अब मैं इसको अगर internal मुझे करना होता तो मैं क्या करता है इसमें अगर मुझे यही CSS internally use करना मैं external use नहीं करना चाहरा हूं for example तो मैं यहां पर comment कर दे रहा हूं ठीक है तो मुझे कैसे करना होता है मैं यहीं पर style लिखता इस तरीके से और यह था और यहां पर जो मैंने external file में लिखे ती same चीज मैं यहां कर दूँगा ठीक है मैं refresh करूंगा तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है क्योंकि property लगी बट आपको दिखाने के लिए मैं इसका color change कर देता हूंकि blue कर देता हूं बॉलू कर देता हूं होटा कि आक्ग आपको यह पता लग जाया है कि internal जब मैं style लानआ तो भी यह काम करेगा तो यह in-term kind style भी उसका होता है लिए बट 4 बहुत को गया होता अपने अगने आप्लिष किस का दो जिसमें भी आपको तो मैं यहां इस टाइल लिख दूँगा और यहां पर जैसे मालो बॉडी जैसे बैक्राउंड कलर ही है तो मैं बैक्राउंड कलर ऐसी करके यहां पर लिख देता हूं ब्लैक ठीक है और मैं इसको सेव कर देता हूं तो बॉडि का कलर हमने यहां जो डाला था वो ब्लू डाला था और यहां पर इलन में जो डाला है वो ब्लैग डाल दिय तरहेखे द सिता है तो इसने भलैक को लिया जो तॉ हमेशा याद रखना है यह तो तो प्राइरिटी खोती वह सबसे धाही हुती इन-line CSS की priority हाई होती है, अब तीनों का comparison करने थे priority wise की किसका क्या priority है, ठीक है, तो style हो गया, यहाँ पर body हो गया, यहाँ पर यह भी मैं, तो मैंने तीन CSS लिख दिया है, एक in-line हो गया, यह internal हो गया और यह external जो हमने लिंक किया हुऊ, लेकिन कौन सी property कैसे apply होती है, वो अब देखेंगे, तो black, तो सबसे जो highest priority होगी, वो in-line की होगी, ठीक है, इसको हम हटा रहते हैं, save कर रहते हैं, अब मैं refresh करता हूँ, blue, उसके बात जो priority होती है, वो होती है, internal style की, ठीक है, CSS basically, ठीक है, तो अगर मैं इसको टाओंगा, तो फिर obvious है, जो external है, उसका जाए, ठीक है, तो यह clear cut आपको परदा चल गया, मैंने in-line property बिता है, तो in-line का मैं फिर से आपको बतायता हूँ, एक बार, इन-line में क्या करना होता है, जो भी tag है, for example, body के लिए मैंने लिख दिया कि style हो गया, और simply property, name, colon से separate, और value, और simply के लिए, माल लो 50px देता हूँ, कि कि मैं save करता हूँ, अब refresh करता हूँ, तो black में दिखे गा ही नहीं आपको padding, बट जो है na hello यहां आ गया, तो इतनी spacing उपर नीचे से हो गई, कि कि अगर मैं यह हटा दू, इसके जगा मैं color लिखता हूँ, color white, so color जो होता है, वो text color के लिए होता है, foreground color मान के चलना आप, कि यह text है जो अभी black में दिखनी रहा, उसके लिए, तो जब मैं refresh करूँगा, तो यह दिखे गा, अब मैं जब padding डालूँगा, तो आपको difference समझ में आ जाएगा, 20px, तो यह inline लिखने का तरीका था, internal का भी same, ऐसे ही है, कि आप यही पे, आपको दूसरा property add करना, इसमे, inline वाले का तो काम हो गया, inline मैंने आपको समझा दिया, so जो suggestion होता है, कि हमें inline use नहीं करना चाहिए, inline जैसे छोटे मोटे project है, एक page के तो आप कर लो, but recommended नहीं होता ह आपको दूसरा text का color change करना है, तो फिर आप उसको white लिखोगे, तो यह चीजे रहती है, इसकी थोड़ा code में अच्छा दिखता भी नहीं है, तो इसलिए avoid किया जाता है, फिर आता है, internal, internal आप लिख सकते हो, अगर छोटा application है, लेकिन अगर जैसे जो large application होता है, जो e-commercial website हो करते, separate file रखते हैं, तो long term के लिए, ठीक है, तो मैं इस वीडियो में जैसे आपको दोनों ही बता सकता हूँ, बट मैं जैसे inline बता दिया, तो inline में ज्यादा कुछ नहीं, आपको बस style tag के अंदर properties लिखनी है, जो हम अभी external में अभी लिखे थे, वैसा ही same, अब क्या करना हमें, हम external ही CSS कर रहे हैं, और मैं इसमें आपको clear cut पूरा बताऊंगा की कैसे क्या property, तो जैसे मैंने body को ये देती है, ठीक है, अब मैं चाहता हूँ को जो ये div है, ठीक है, इसका background color अलग है, so div basically यहाँ पे दिखनी रहा है आपको, बट वो यहाँ पे exist करता है, hello div के अंदर है, ठीक है, div के अंदर हमने hello लिखा है, तो हम div का color चेंज करना चाहरे है, तो मैं यहाँ पे आपको selector क्या हो गया हमारा, इस case में div हो गया, और property हम क्या दे रहे है, background color again, और जो हम color दे देते है, for example, black दे देते है, background color black हो गया, मैं save कर देता हूँ, refresh करूँगा, तो आपको यह पूरा black में देखेगा, text नहीं देखेगा, ठीक है, यह पूरा black हो गया है, तो यह basically div है, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम कर देंगी color, so color basically text color के लिए होता है, for background color, so text हम white दे सकते हैं, या फिर मैं alize blue दे रहता हूँ, ठीक है, suggestion में जो है, अब मैं refresh कर रह मैं आपको एक basic सा, पूरा CSS का एक बना के दिखाता हूँ, यह actual में padding margin वगए रखे है, तो 20px, ऐसे करके, save कर दिया, मैं अब refresh करूँगा, तो यह padding अंदर आ गया, ठीक है, clear cut हो गया, तो हम इने, हमने इसको जो select का है, वो div tag नाम दे कर रखे है, for example, अगर मैं यहाँ पे और div tag दे दू, ठीक है, save कर दूँ, यहाँ पे hello के बाद कुछ और लिख देता हूँ, world लिख देता हूँ, I hope, ठीक है, मैं refresh करता हूँ, तो hello world आगया, अब दोनों में property लग गया, क्यों, क्योंकि हमने div को target का था, तो जितने भी div होंगे body के अंदर, उन सब में same property लगेगा, क्योंकि हमने div को target की, तो अगर हम ऐसे चाहिए, कि जो सब पे property लग जाए, तब तो यह ठीक है, लेकिन म block element है, वो as a container की यहां पे मतलब है, तो है ना की मतलब common नहीं चाहिए, तो फिर एक, जो CSS लिखने के तरीके में, यहां पे class होता है, तो यहां पे मैं इसको दे दूँगा class, class में देता हूँ top, आप कुछ भी दे सकता हूँ, मैं top container दे रहा हूँ इसको, but कहा जाता है, कि class क इसका नहीं मैं ऐसा दो कि समझ में आ जाए कि वह actually मैं किस चीज को मतलब किस चीज के लिए वो use हो रहा है, for example, container की तरह काम कर रहा है, top container देता हूँ, इसका भी class देता हूँ, bottom container, और मैं अभी खरता हूँ, refresh, ठीक है, क्योंकि अभी div, आभी क्या है कि हमने class दे दिया है, बट हम target div को कर रहे हैं, जिसके वज़से ने इन दोनों का color भी भी black है, so जब class ही use करेंगे, अब तो अब देखो, जैसे यह मैं हटायता हूँ, div के जगह, यहां पर मैं जाता हूँ, dot top container, ठीक है, so हमारा class है, उसके आगे dot लग जाता है, class, tag में simple tag name होता है, class में जो होता ह जाता है, वो dot आगे लग जाता है, और उस class का name यहां पर लिख दोगे आप, ठीक है, तो यह CSS class काहा जाता है, इनको, ठीक है, अब इस पर आप को भी property, same हम उठा लेते हैं, यहां से, और div को remove कर देते हैं, ठीक है, तो अभी top container सिर्फ ऐसा दिखेगा, world में हमारा world का class जाता है, तो वो है, अगर मुझे जैसे यह class माने देती है, बट मुझे इसकी प्रॉपर्टी सेम चाहिए, तो एक तरीका मैंने div का बता है, लेकिन जब आप large application बनाओगे, तो बहुत सारे div होगे, तो आप कैसे करोगे, तो इस सिर्फ आपको इन दोनों का ही color सेम करना, त दोनों class में यह property लग जाए, ठीक है, मैंने save कर दिया और refresh मारोगा, तो दोनों में वो property लग जाएगा, तो यह एक तरीका हो गया, CSS लिखने का using class जो की सबसे popular तरीका है, और लोग generally सबसे ज़्यादा यही use करते, बट एक और तरीका है, कि आप class भी हो गया, tag भी हो गया, और क्या कर सकते है, मैं और बना देता हूं, यहाँ पर div, ठीक है, यहाँ class की जगह आप यहाँ पर id दे दो, ठीक है, id दे दो, bottom container इसको main container कर देता है, ठीक है, एक main container हो गया, bottom container, तो bottom container का यह तो हट जाएगा, hello world कर दिया है, मैं यहाँ पर लिख देता हूं, bottom container और यहाँ टीक है तो ये तीन हो गया ओ अब रिफ्रेस्च करते हैं तो यहां पर फ़ाली लिए क्लास और ब्सक्राइन के digest eld capacity क्लास नहीं व्क्राइट को shouldn't go here तो अब इसको हटा है समय स्थाना सेफ कर दिया है अब हम διαृटर अ इस रूसरा है व смद Gavevy को कैसे करते हैं वो मैं बताता हूं आपको ID को यूज करने के लिए tag को directly यूज करना है class को dot से यूज करना है और ID को यूज करने के लिए आपने hash का यूज करना है hash bottom-container ठीक बांकि सेम है CSS है selector है यह selector को call करने का तरीका लग लग यहां यहां पर simply tag का नाव होता है यहां पर class को अगर selector class selector है तो फिर वो class से होगा और यहां पर bottom selector है तो यहां ID से होगा जो कि आपको यहां पर yes code में suggest भी करता है अब मैं bottom container का background color yellow करता हूं यह थोड़ा सब राइट आए अब अब मैं refresh करता हूं तो यह bottom container हो गया तो कैसे लगा मजा रहा है न मतलब colorful सा दिख रहा है कुछ तो I think कि आपको मजा रहा होगा इस CSS बहुत interesting है और बहुत easy way में आप सीख सकते हो CSS आप अके लिए नहीं यूज़ कर पाऊगी है हमेसा HTML के साथ ही यूज़ करना पड़ेगा तभी आपको कुछ UI पर दिखेगा तो इसके लिए आपको basic HTML आना चाहिए अगर आपने HTML बिल्कुल नहीं आता है तो हमारा एक पिछला वीडियो था HTML 0 to hero उसको जरूर देखें बहुत सिंपल में मैंनो बहुत ज्यादा एडवांस चीज़े नहीं बताई है इसमें बहुत basic स्टफ बता है जब आप एक बार basic स्टफ समझ जाओगे तो फिर हम तो यहां पर class हो गया अब refresh कर देते हैं तो यह बन गया जो बनाना था ठीक है अब हम वापस basic स्टफ में जाते हैं जो बाडी में हमने background कलर लगाया था ठीक है इसको हम रिमूफ करेंगे और यहां पर देंगे margin इसका कुछ by default margin होता है जो कि हमने अटा दिया टॉप कंटेनर बॉटम कंटेनर भी हम अटा देंगे कि मैं HTML से अटाये तो अब हम simple एक मीन कंटेनर पर काम करेंगे और मीन कंटेनर में क्या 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 प्रॉपर्टीस हम लगा सकते हैं वह ठीक है मैं refresh कर देता हूं तो यह आपका गया मीन कंटेनर तो मीन कंटेनर मीन कंटेनर हो गया इसमें भी कोई स्टाइल नहीं लग रहा ह कि यहां पर मैं class देता हूं फिर से सिलेक्टर घोगा हमारा मीन कंटेनर होगा और अब हम कैसी करेंगे सबसे पहले मैं इसमें आपको दिखाता हूं कि क्या कि हम कर सकते हैं सबसे पहले padding पैडिंग से पहले मैं background color देता हूं ताकि आपको दिखने में background color देते हैं black ठीक है औ और मैं इसको refresh करता हूँ, so by default जो text color होता हूँ black होता है, तो black में black gap हो गया, ठीक है, तो हम text color को change करेंगे, text color change करने के लिए color property होता है, ठीक है, for around, तो अभी के लिए मैं white देता हूँ, so white आप simply text में भी लिख सकते हैं, plus आप इसका hash code यूज़ कर सकते हैं, लिए besides double Ocean, और जो ब्लएक का होता है, यह Isaiah triple 0 होता है, यह आपको यदद करने की जरूत नहीं है, अगर यदको हम यह common use होता है black and white तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो black औव white आप simply लेक सकते हैं, तो हम रिफ्रेश करते हैं, तो हमारा text कर होता है, तो अंदर की spacing container के अंदर वाले part को space के जैसे यह आप देख रहे हो यह जो है search bar तो इसके अंदर का जो color है वो अलग है तो हमें अंदर की spacing बढ़ानी है तो अंदर की spacing के लिए हम यहाँ पे use करेंगे padding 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 देता हूँ मैं 25 pixel 25 pixel की padding यहाँ से top से होगी bottom से होगी और left से हो जाएगा और padding अगर आपको ऐसे नहीं देना तो padding देने का एक तरीका और है मैं इसको दिखा देता हूँ आपको कि आप padding दो और एक-एक direction बताओ इसको भी अभी comment करते हैं अब पैडिंग में आटा दिया है वो मैं आपको दिखा जाता हूँ अब हम करेंगे padding सबसे पहले direction हम एक left करने है right मैं left का डालता हूँ पैडिंग left अब मैं डालता हूँ 25 पिक्सल अब मैं इसको refresh पर्माता हूँ यह तो लेफ्ट से padding होगी 25 पिक्सल अब मैं क्या करता हूँ इस से पहले कि हम padding उडिंग पे जाए मैं आपको एक border property बताता हूँ border करके property होता है ताकि आप इस container का जो नब border सेट कर पाऊ तो जो border है इस black के बाहर लगेगा तो मैं border देता हूँ इस में border का कैसे होता है 1px तो मैं बता रहा हूँ कि 1px का border हो या 2px का border हो तो 2px का border हो solid solid मतलब आपको जो है ना लाइन जो है वो सकतम solid line होगी उसमें gap नहीं होगा solid और color कौन सा तो color तो मैं दूँगा तो प्राइट सा ताकि yellow green ताकि आपको clear cut दिखे और मैं यहाँ पर safe yellow green मैंने किया था yellow green और मैं save कर दूँगा और यह जैसे यहाँ पर refresh हुआ yellow green border दिख गया अगर मैं यहाँ पर border का size बढ़ा दू तो यह border बढ़ गया है तो यह देखो so guys यहाँ पर दिख रहा है आपको तो यह जो yellow green वाला वो border है main container जो है text है left में जो है वो बैकराउंड कर ब्लाइक है इसे लगा दी जैसे मैंने पैडिंग लेफ्ट लिखा था वैसी अप पैडिंग टॉप तो यह अब चारू डायरेक्शन का प्रोपर्टी दे सकते हो पैडिंग है और इस तरीके से आगे अब फर इजांपल मुझे bottom का ज्यादा देना है तो मैं यहां पर 45 दिखतूंगा और सेव करूंगा और यहां पर को नीची पड़ गया बट अगर हमें कॉमन रखना है कि सारे ही कॉमन है पैडिंग तो हमें इतना चार बार लिखने की जरूतनी हम इसको एक ही लाइन मर्ज कर सकते हैं पैडिंग और सिंप्ली यहां पर मैंने जैसे विट्ट जो है वह 100 परसेंट रवाइडिफॉल्ट काऊंकि पूरा इस्क्रीन कवर कर रहा है तो यह 100 परसेंट पर अब हम क्या करेंगे अब इसका विट्ट दूँगा मैं अपने हिसाब से कि मुझे 100 परसेंट नहीं चाहिए मैं विट्ट कर देता हूं इसको 50 परे 50% लेगा तो यह अगर पूरा यहां पर दिख रहा है तो यहां तक दिखेगा तो मैं इसको रिफ्लेश करूँ यहां तक आ गया 50% और यह 50% ब्लैंक तो 50% हो गया और क्या इसमें मैं कर सकता हूँ अब जो मार्जीन जो होता है मार्जीन कि पै्डिंग मैंने जैसे बता था बार्डर के अंदर का पात हो गया टीक है मार्जीन जो होता ह js competent भाशन के बाब दादे तो आब मैं यह यहां देद्यत हों मार्जीन 10X ओर मैं यह सको सेटनी बाटब करता है ताहिए जैसे हńा पैडिंग वह नहीं किया था ne left right वैसे भी margin के साथ भी आपकर सकते हो मैं यहाँ दिखा देता हूं मार्जन मैं डमटत ज्यादा Wow मारजिन लेफ्ट मैंने कर दिया 50px तो यह लेफ्ट से 50px हो जाएगा, यह लेफ्ट से, क्योंकि ओवर्राइड होता है, यह 10px को ओवर्राइड करते हैं, मार्जिन लेफ्ट को सिर्फ 50px किया, टॉप तो 10px का 10px हो जाएगा, तो यह basic size stuff, मैंने जैसे आपको बताया कि CSS properties कैसे apply होती है, तो मैंने class बना दिया, ऐसी दूसरी class में, दूसरे color में आप कर सकते हो, ठीक है, इसमें मैं font, font जो दिख रहा है, आप उसका size और change करके बताता हूं, तो font size एक property होती है, जिसमें आप font का size बढ़ाँ सकते हो, तो मैं font weight में कर देता हूं, so font weight आप ऐसे लिख सकते हो, कि bold है या normal है, plus आप यह 100, 200, so by default जो होता है, normal 400 होता है, 500 semi bold होता है, और 600 जो होता है, और 700 तो bolder होता है, लेकिन generally हम जो use करते हैं, 400 और 500 और 600 में ही पढ़ जाता है, maximum usage है, तो मैं अभी bold करने के लिए इसको 600 कर जाता हूं, तो देखना यह थोड़ा सा थिक हो जाएगा, यह तो हो गया ना, यह है मतलब CSS का काम, colorful बनाने के लिए, तो आपने जितने भी website देखें, जो थोड़ा colorful दिखता है, बहुत adaptive सा देखता है, gradient दिखता है, वो सब CSS की वजह से होता है, ठीक है, CSS को मतलब आपको सीखना है, बह मैं आपको लंबी वीडियो मना के दूँगा, जिसमें सारी property का usage, बहुत अच्छे तरीके से explain करके दूँगा, तो यह हमने कर दिया, अब जैसे मालों आपने एक दूसरी class बनाई, अब दूसरे मालों container उस पर कैसे use होगा, तो मालों मैं यही copy किया, यही paste किया, यहां पर म मैं container का नाम change कर देता हूँ, second container कर देता हूँ, और इसका नाम मैं second container करके save कर देता हूँ, अब refresh करूँगा, यहां पर आ गया, जो कि कुछ नहीं है, अब अगर हमें same property लगानी है, तो मैं यहां पर क्या करूँगा, comma dot second container, तो यह क्या हो गया, हमने कहा गया, कि इन दोनों class पर same property लगा, तो यह लग गया, लेकिन मैं चाहा रहा हूँ कि सिर्फ second container का जो background color है, वो change हो जाए, तो वो कैसे करेंगा, अगर मैं यहां change करूँगा, तो दोनों का change हो जाए, तो और क्या तरीका है, वही तरीका है, यहां पर आपको क्या करना है, आपने यहां पर second container लिख चेंज कर देते हैं, और text color भी change कर देता हूँ है, तो यह कैसे हो गया है, मतलब हमने यहां पर दोनों का common किया, फिर यहां पर background, so मैं बताया तो आपको कैसे काम किया है, यह आपने main container और second container को बोला कि background color यह लगा तो यह सारी property लगा तो यह सारी property उसने second container को लगा ठीक है, उसके बाद आप दुबारा उसको कहरो कि second container का background color जो है aquamarine कर दो और जो उसका text color है वो black कर दो, तो बहांकि property as it is उस पर apply लगई जैसे कि border रह गया, margin रह गया, padding रह गया, जो चीज हमने बदली वो सिर्फ बदली background color और color, तो basically हमने इसको override कर दिया, इसमें property को, ठीक है, तो अगर आप इसको नीचे लिखते हो, तो override होगा, अगर आप इसको उपर लिखोगे, तो ये, कोई फर्क नी पड़ेगा, क्योंकि, इस property को अभी ये override कर देगा, समझ गया, ये property का priority खतम होगया, इसकी priority होगी, जो नीचे रहता है file में, उसकी priority हाई हो जाती है, तो ये आप का second lesson हो गया, ठीक है, तो ये हमने CSS का basic stuff मैंने आपको बताया है, इसको आपको खुद practical करके देखोगे, तो उतनी ज़्यादा clarity मिलेगी, और actually CSS ज़्यादा कुछ है नहीं, बस इसको थोड़ा सा properties याद रखने होती चाहिए, कौनकि ये बहुत ज़्यादा use होगी, जब ज़्याद हो ही जाएगा, ठीक है, अब मैं कुछ CSS के जो ना, classes है, जो libraries है, जो famous है, उनके नाम बतायता हूं आपको, और कौन सा आपको सीखना चाहिए, कौन सा नहीं, तो CSS की जो library में सबसे popular जो बहुत पुराना हो बूट्स्ट्रैप, जैसे मैंने यहां पर mean container, second container के class बन जाएगा, और example में बतायता हूं, कि let's suppose मैं एक class बनाता हूं, dot bg, bg white, so bg white का मतलब हो गया, background white हमने कर दिया, ठीक है, तो अब यहां पर हम क्या कर देंगा, हमने background color gray कर दिया, तो इसी तरीके से जो होता है, bootstrap में बहुत सारे predefined class already बना रखे हैं, आपको बनाने की ज़र तो देखो, तो second container यहां पर आ गया, इसको नाम देते हैं, third container, actually मैं class same रहते हैं, यह third container, लेकिन जैसे ही मैं यहां पर दूसरा class space दे के आप लिख सकते हो, bg gray, sorry bg white दिया, इसको bg gray कर देते हैं, तो आप जैसे यहां पर bg gray लिखके, save कर दोगे, और यहां पर refresh करोगे, त background जो हो गया, bg gray हो गया, so background color मैंने gray कर दिया, so multiple class आप उसको कैसे लगा सकते हैं, एक class फिर दूसरा class, ठीक है, तो इस तरीके से हमने जो color यूज की है, background color इसी तरीके से well defined bootstrap में class बने होते हैं, जिसको आप यूज करते हैं, फिर जो second popular जो आज कर मार्केट में बहुत चल fully fledged आपको बताऊंगे tailwind CSS क्यों use होता है, और क्यों इतना popular हो है, तो इस वीडियो में मैं आपको बस इतना ही बताना चाहरा था, कि इस तरीके से हम CSS को use कर सकते हैं, HTML में, तीन चीज मैंने आपको बता जिया, inline, external और internal CSS का industry में कैसे use होता है, इस वीडियो में मेरे को कम से कम, कम से कम like तो आप कर ही देना, प्लस सब्सक्राइबर की बहुत जरो होते हैं, सब्सक्राइब करना है अगर आपके दोस्त इसी field में पढ़ रहे हैं और उनको कुछ समझ कर देना, और comment में आप अपने queries जरूर पूछो, queries नहीं पूछते तो मेरे को मजा ही नहीं हाता है, मैं college की students को ये video इसलिए दिखाता हूँ, simple way में, ताकि उनको समझने में आसानी हो, plus मैं बैठा ही हूँ आपके help करने के लिए, तो इसी के साथ इस channel को मैं subscribe की उम्मीद कर दो